नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। दोस्तों, भारत में मिराज फाइटर्स बहुत ज्यादा सक्सेसफुल रहे हैं। मिराज 2000 फाइटर्स इतने ही क्रेडिबल रहे हैं कि जब सर्जिकल स्ट्राइक भी किया गया था तो इन्हीं का उपयोग किया गया था। पर दोस्तों 2011 में मिराज फाइटर्स में कुछ अपग्रेडेशन किया गया था और वो अपग्रेडेशन में एक मिराज फाइटर्स की जो कीमत आई थी वो आई थी 167 करोड़ रुपीस। वहीं ईयर 2000 में एक mirage fighter भारत ने खरीदा था 133 करोड़ रुपीस में, यानी कि 11 साल बाद अपग्रेडेशन की कीमत नए फाइटर से ज्यादा उभर कर आई थी। और अब इसी मामले को france में इन्वेस्टिगेशन इस पर किया जाएगा क्योंकि यहां पर corruption का एंगल निकल रहा है। दोस्तों पूरी कहानी कुछ इस प्रकार है कि जो आर्म्स डीलर Sanjay Bhandari हैं उन्होंने एक केस फाइल किया जिसके अंतर्गत मिराज फाइटर्स बनाने वाली कंपनी डसो एविएशन है और डसो एविएशन की ही एक साथ वाली कंपनी है Thales. तो Thales पर उन्होंने केस फाइल किया कि आपने अब तक हमारा जो बकाया पैसा है वो दिया नहीं। तो पूछा गया किस कौन सा पैसा बकाया है, तो उन्होंने कहा कि आपने जो 2011 में अपग्रेडेशन करवाया था मिराज का वो इसीलिए हो पाया था क्योंकि मैंने आपको डिफेंस ऑफिशियल्स तक मैं पहुंचवा पाया था, यानी कि Sanjay Bhandari was the middleman जिन्होंने फैसिलिटेट करवाया था ये पूरा का पूरा 2011 का मिराज का अपग्रेडेशन। और अब france के इन्वेस्टिग प्रोसिक्यूटर्स इस पर इन्वेस्टिगेशन करने वाले हैं। आप देख सकते हैं काफी ज्यादा इंटरनेशनल न्यूज में कवर किया जा रहा है। Thales फ्रेंच corruption प्रोब इस पर होने वाला है क्योंकि 2011 में इंडिया मिराज अपग्रेडेशन कॉन्ट्रैक्ट था 2.5 बिलियन डॉलर्स का और अब इसमें कुछ ना कुछ निकल रहा है ऐसा लग रहा है। तो क्या है ये पूरी कहानी, आज की क्लास में इसी पर चर्चा करने वाले हैं। दोस्तों इससे पहले आगे बढ़े आपको बताना चाहूंगा pathfinder बैच UPSC CSE 2024 के लिए है। केवल 8,999 रुपए में 900 से अधिक घंटे लाइव क्लासेस के मिलेंगे। Prelims, mains, interview, comprehensive coverage है। 40 टेस्ट प्रीलिम्स के हैं, 10 टेस्ट मेंस के हैं, फ्री मेंस मेंटरशिप प्रोग्राम है, इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम है, सब कुछ आपको मिल रहा है केवल 8,999 रुपए में। एक बार आपने ये Subscription ले लिया, आपको यूपीएससी के लिए और कुछ नहीं चाहिए। इसमें सब कुछ कवर हो रहा है। Highest quality, highest quality preparation हम करवाने वाले हैं। देख सकते हैं दोस्तों अग्निपथ बैच है 2024 के एस्पिरेंट्स के लिए। इसके पर्सपेक्टिव सीरीज है, इसको भी देखते रहिए। समुद्र मंथन फ्री मॉक टेस्ट है, 13 मई को होने वाला है, तो मेक श्योर इसमें आप एनरोल कर रहे हैं। Exact UPSC pattern and UPSC timing को हम फॉलो कर रहे हैं। एक्साइटिंग प्राइजेस भी हैं, 1 लाख रुपए के प्राइजेस हम दे रहे हैं, तो मेक श्योर इसका फायदा उठा लें।
दोस्तों डिफेंस कंपनी Thales एसए, ऐसे क्या होता है दोस्तों, france में इस्तेमाल किया जाता है लिमिटेड के लिए, कॉरपोरेशन के लिए, लिमिटेड के लिए, उसी का वहां पर अगर आप देखें तो एक्रोनिम है ऐसे। तो डिफेंस कंपनी Thales एक ब्राइबरी प्रोब यानी ब्राइबरी का वहां पर इन्वेस्टिगेशन होने वाला है फ्रेंच प्रोसिक्यूटर्स के द्वारा। कारण है जो ढाई बिलियन डॉलर का कॉन्ट्रैक्ट था उसमें कुछ corruption का एंगल निकल सकता है। तो कारण क्या है दोस्तों, ये पूरा कॉन्ट्रैक्ट था मॉडर्नाइजेशन का। किसका मॉडर्नाइजेशन करना था? जैसा मैंने आपको बताया डसो के द्वारा बनाया गया जो मिराज 2000 प्लेन्स है उसका मॉडर्नाइजेशन का था। अब आप कहेंगे सर मिराज 2000 तो डसो एविएशन बनाती है, तो Thales कहां से आ गया? दोस्तों Thales क्या है, एक प्रकार का अगर आप देखें तो बड़ी बड़ी जायंट कंपनी है, इसमें फ्रेंच सरकार का भी इसमें स्टेक है, साथ साथ डसो एविएशन भी 25% Thales का स्टॉक ओन करता है और दोनों के ही स्टॉक गिरे हैं जब से ये न्यूज सामने आया है। तो यहाँ पे तो जो मिराज के बहुत सारे सेंसर्स थे, इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स थे, तो ये सब बनाने वाली कंपनी डसो के लिए Thales करती थी और वही सारा अपग्रेडेशन करवाना था, तो इसलिए कॉन्ट्रैक्ट Thales के पास जाना था, जो एग्जिस्टिंग मिराज प्लेन्स थे इंडिया के पास 2011 साल में उनके अपग्रेडेशन के। दोस्तों यहाँ पे जो preliminary investigation ओपन किया गया है Sanjay Bhandari के allegations पर, तो उन्होंने एक court case फाइल किया कि एज अ middleman उनको जो कमीशन मिलना था वो कमीशन नहीं मिला और अभी भी Thales ओ करता है उनको पैसा। यहां पर दोस्तों फ्रेंच प्रोसिक्यूटर्स की बात आपको बता देता हूं, वो इन्वेस्टिगेट करने वाले हैं, उनको देखना है पैसा मिला नहीं मिला वो बात तो अलग है, उनका मेन पर्पस है यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन का, क्या भंडारी को जो पैसे मिलने हैं क्या वो एक प्रकार का हिडन ब्राइब है, क्या कोई अंडर द टेबल corruption का मामला है, घूसखोरी है। तो Thales ने साफ साफ कह दिया कि हमने ऐसा कुछ नहीं किया है, हम इसको रिजेक्ट करते हैं। खैर अब इन्वेस्टिगेशन होने वाला है तो दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। अब केस क्या है मैं आपको डेप्थ में बताता हूं। दोस्तों Sanjay Bhandari ने Thales को सू किया था। कारण था उन्होंने कहा था कि आपको मुझे 11 मिलियन यूरो देने हैं, वो अभी भी बकाया है, करीबन करीब 92 करोड़ रुपए। तो उन्होंने कहा कि देखिए पूरा मामला यह है कि भंडारी जो कि खुद अगर आप देखें तो भारत में वांटेड है, वैसे फ्यूजिटिव है, भगोड़ा है। तो यहां पे आपको पूरा मामला बताता हूं। तो जो अपग्रेडेशन का, जो हमारा फाइटर प्लेन्स का मिराज 2000 का जो अपग्रेडेशन का केस था, उसके लिए भंडारी ने Thales को मदद किया था। कैसे? उन्होंने एक मीटिंग फैसिलिटेट करवाई थी, यानी बिचौलिए का काम किया था। एक सीनियर डिफेंस मिनिस्ट्री ऑफिशियल से इन्होंने मीटिंग करवाई थी जिसके द्वारा Thales ये डील फाइनलाइज कर पाया। अब ये बीच के व्यक्ति थे और इनके कहने पे क्यों मीटिंग हुई ये सवाल उठेगा। और उन्होंने कहा कि क्योंकि इन्होंने ये मीटिंग फैसिलिटेट करवाई तो इसके लिए Thales ने इन्हें 20 मिलियन प्रॉमिस किया था, लेकिन केवल 9 मिलियन यूरो, यूरो की बात हो रही है, 20 मिलियन यूरो प्रॉमिस किया था लेकिन केवल 9 मिलियन यूरो पे किया है और बाकी के 11 मिलियन यूरो अभी भी बकाया है, तो वो उनको पे करना है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको बता देता हूं जो भंडारी है वैसे इंडिया में वांटेड है, ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट में वांटेड है। क्यों वांटेड है अभी आपको बता दूंगा, फिलहाल यूके में है। और साथ साथ आपको ये भी कह देता हूं इस पूरे डील में इंडिया ने मिराज 2000 वॉरप्लेन्स, जो डिफेंस मिनिस्टर ए के एंटनी जी ने खुद कहा है, इंडिया ने ईयर 2000 में मिराज 2000 वॉरप्लेन्स खरीदे थे, एक प्लेन 133 करोड़ में, और वही जब अपग्रेडेशन किया 2011 में तो एक प्लेन की कीमत थी 167 करोड़ रुपीस। अब दोस्तों यहाँ पे नंबर्स पे जाना वोंट बी वेरी वाइज, क्योंकि बहुत बार क्या होता है जब अपग्रेडेशन होता है तो बहुत सारी चीजें सेंसिटिव नेचर की होती हैं और ये नेशनल सिक्योरिटी का मामला होता है तो सामने उभर के भी नहीं आता है, ना ही बताया जाता है। बहुत बार ईयर 2000 से ईयर 2011 में सेंसर टेक्नोलॉजी में जमीन आसमान का अंतर आया होगा, तो यहाँ पे एक मार्जिन ऑफ एरर आप मार, एक डाउट आप दे सकते हैं कि हाँ हो सकता है कुछ मेजर अपग्रेडेशन किया गया होगा जिस वजह से इतना ज्यादा कीमत उभर कर आया। पर दोस्तों यहाँ पे तो sanjay bhandari साफ साफ बोल रहा है कि देखिए मैंने मीटिंग फैसिलिटेट करवाया, मुझे पैसे मिलने चाहिए। अब सवाल उठता है sanjay bhandari कैसे इतने इन्फ्लुएंशियल है कि इनके कहने पे डिफेंस मिनिस्ट्री ऑफिशियल मीटिंग करते हैं और डील फाइनलाइज भी करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों बहुत सारी बातें हैं sanjay bhandari के बारे में। अब दोस्तों यहाँ पे मैंने खुद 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 से एक भी शब्द नहीं लिखा है यहां तक जैसे लिखा था। यहां पे मैं as it is news cuttings आपको देने वाला हूं, आपको भी मालूम है क्यों, इतना समझदार आप भी हैं। तो भंडारी कौन है, देखिए इस आर्टिकल में क्या लिखा है। कांग्रेस लीडर राहुल गांधी के जो ब्रदर इन लॉ है रॉबर्ट वाड्रा, उनके क्लोज हैं। तो रॉबर्ट वाड्रा के ये क्लोज है और ये भारत से 2016 में भाग गए थे। कब भागे थे? जब इनके प्रीमाइसेस में रेड मारा गया था। किस बात पे रेड मारा गया था? क्योंकि इनके घर से क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन, इनके रेसिडेंस से ऐसे आरोप थे कि इनके पास क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन है भारत के डिफेंस परचेजेस के बारे में, और इसी के अंतर्गत इन पर ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट को लेकर के भी चार्ज किया गया था, ये भी इन पर आरोप लगाया गया था। हालांकि दोस्तों यहां पे आपको और एक बात बता देता हूं, ये भी आप देख सकते हैं इंडिया टुडे का आर्टिकल है। इसका कहना है कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने ऐसा पता लगाया है कि बहुत क्लोज लिंक्स हैं रॉबर्ट वाड्रा और sanjay bhandari में। रॉबर्ट वाड्रा जी और sanjay bhandari दोनों में क्लोज लिंक्स हैं, ऐसा इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का कहना है। बट अगेन ये कोर्ट प्रूव करेगा, अभी तो बस आरोप है। इसके सिवा आपको बता देता हूं sanjay bhandari का भारत आना लगभग तय हो चुका है। British home secretary Suella Braverman ने क्लियर कर दिया था sanjay bhandari का एक्सट्रेडिशन। हालांकि अब ये यूके के हाई कोर्ट जा चुका है, मामला वहां पर अटका हुआ है, लेकिन उम्मीद की जा रही है कुछ दिनों में इसका भारत आना तय है और तब बहुत कुछ हमें पता चलेगा इन सारे मामले में किस प्रकार से इस प्रकार से डिफेंस मिडलमैन किस प्रकार से इंडिया के डिफेंस डील्स को अंजाम देते थे और मोटा पैसा बीच से कमाते थे। तो इन सभी से, इन सभी राज से, राज से आने वाले दिनों में पर्दाफाश होता हुआ हमें दिखेगा।
दोस्तों क्लास पसंद आई होगी तो लाइक जरूर कीजिएगा। साथ साथ आपको बताना चाहूंगा pathfinder बैच आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पिंड कमेंट में लिंक मिल जाएगा। केवल आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में नौ सौ से अधिक घंटे हैं लाइव क्लासेस के, प्रीलिम्स भी है, मेंस भी है, इंटरव्यू भी है, चालीस टेस्ट प्रीलिम्स के हैं, टेन टेस्ट मेंस के हैं, मेंस मेंटरशिप भी है, इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम भी है। तो इसका फायदा जरूर उठाएं और इससे पहले कीमत बढ़ जाए इसका फायदा आप उठा लें।